Hello, good morning to all of you. Welcome back to Hindi class. दोस्तों, आज हम इकाई नंबर नौ कैसा शोर भाग दो का अभ्यास करेंगे। विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों ने भाग एक में इकाई का अभ्यास किया और सब्जियों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आज हम भाग दो में इकाई के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। अभ्यास के प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर एक से लेकर प्रश्न नंबर सात तक के प्रश्नों की अब हम चर्चा करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अब हम अभ्यास के प्रश्नों को हल करने की शुरुआत करते हैं। आप सभी का ध्यान मेरी ओर होना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं।
अभ्यास के प्रश्नों को समझने की शुरुआत करते हैं। प्रश्न नंबर एक, आप अपने घर में पकाई जाने वाली सब्जियों की सूची बनाइए। दोस्तों, आप लोगों की मम्मी कई सारी सब्जियां बनाती होगी, तो आपके घर में कौन-कौन सी सब्जी पकाई जाती है उसकी सूची यानी कि लिस्ट बनानी है। मेरे घर में तो कई सारी सब्जियां पकाई जाती है, जैसे आलू, बैंगन, फूलगोभी, करेला, बंद गोभी, लौकी, टमाटर, भिंडी आदि कई सारी सब्जी पकाई जाती है। तो आपको ये उत्तर स्वयं लिखना होगा। प्रश्न नंबर दो, सूची में से अपनी मनपसंद सब्जियां बताइए और क्यों पसंद है उसका कारण दीजिए। विद्यार्थी मित्रों, आपको जितनी भी सब्जियां पसंद है उसमें आपको मनपसंद सब्जियां के बॉक्स में आपको वो सब्जी के नाम लिखने होंगे और क्यों पसंद है उसका कारण लिखना होगा। जैसे कि मुझे आलू पसंद है, मगर क्यों पसंद है? क्योंकि वो हर एक सब्जी के साथ अच्छा लगता है, इसीलिए मुझे आलू बहुत ही पसंद है। तो विद्यार्थी मित्रों, आपको जो भी सब्जियां पसंद हो उसका कारण आपको इस प्रश्न के उत्तर में लिखना होगा। ओके दोस्तों, ये भी आप स्वयं ही करेंगे। प्रश्न नंबर तीन, भिन्न शब्द पर गोला कीजिए, यानी कि राउंड बनाना है। जैसे उदाहरण दिया है, पालक, गाजर, सेब, लौकी। देखिए मित्रों, पालक, गाजर और लौकी ये तीनों सब्जी के नाम हैं और सेब वो फल का नाम है, इसीलिए ये भिन्न है, अलग है। तो यहाँ पे क्या बनाया है? गोला बनाया है, यानी कि राउंड किया गया है। उसी प्रकार आपको नंबर एक, ककड़ी, गाजर, बंद गोभी और केला। तो यहाँ किसके ऊपर गोला आएगा, किसके ऊपर राउंड होगा? वेरी गुड, केला के ऊपर राउंड बनाएंगे।
नंबर दो, पपीता, मूली, आम, अनार। देखिए, यहाँ पे पपीता यानी पपैयू, आम यानी कैरी, अनार यानी कि दाड़म और मूली यानी कि मूड़ो। तो यहाँ कौन सा भिन्न है शब्द? मूली। वेरी गुड तो किसके ऊपर राउंड होगा? मूली के ऊपर। गुड। नंबर तीन, कनेर, धनिया, गुलाब और चमेली। तो दोस्तों, इसमें से किसके ऊपर राउंड आएगा आपको सोचना है। नंबर चार, मिर्च, अदरक, फूलगोभी और लहसुन। तो आपको इसका उत्तर भी स्वयं ही ढूंढना होगा। प्रश्न नंबर चार, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सवाल एक, हरी रंग की सब्जियों के नाम बताइए। हरी यानी कि ग्रीन, लिली। तो हरे रंग की जितनी भी सब्जियां हैं तो उसके नाम बताने हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो कई सारी सब्जियां हरे रंग की है, जैसे कि करेला, पालक, मेथी की भाजी, बंद गोभी, भिंडी, लौकी, ककड़ी, ग्वारफली, <clears throat> परवल आदि सारी सब्जियां हैं जो हरी रंग की है। नंबर दो, कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है? आप लोगों ने टमाटर तो देखे होंगे मित्रों। तो वो जब पके नहीं होते हैं यानी कि कच्चे होते हैं तब कैसे होते हैं, कौन से रंग के होते हैं? गुड, वो हरे रंग के होते हैं। और पकने के बाद कौन से रंग के हो जाते हैं मित्रों? लाल रंग के हो जाते हैं। वेरी गुड। नंबर तीन, कौन कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है? कौन कौन सी ऐसी सब्जियां हैं जिसका स्वाद कड़वा है? सोचिए। मुझे एक तो करेला याद आ रहा है कि जिसका स्वाद कड़वा होता है, और मेथी की भाजी और ककोड़ा, उसका भी स्वाद कड़वा होता है। नंबर चार, प्रस्तुत इकाई में किन सब्जियों के नाम नहीं आए हैं वो आपको स्वयं ढूंढने हैं और फिर मुझे बताने होंगे। नंबर पाँच, हलवा बनाने में गाजर या लौकी के अलावा कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है? फ्रेंड्स, आप लोगों के घर में मम्मी हलवा बनाती होगी, आप लोगों ने हलवा बनाते हुए देखा भी होगा कि हलवा बनाने के लिए कौन-कौन सी सामग्री की आवश्यकता होती है। वैसे गाजर लौकी का हलवा बड़ा ही स्वादिष्ट होता है। मुझे तो गाजर का और लौकी का दोनों हलवा बड़ा ही पसंद है। तो दोस्तों, उसमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होती है? सबसे पहले तो गाजर या फिर लौकी, फिर क्या डाला जाता है? घी, चीनी, इलायची, काजू, बादाम, पिस्ता, पानी आदि की ज़रूरत उसमें होती है।
नंबर छः, ऐसे फल बताइए जिसकी सब्जी भी बनाई जाती है। दोस्तों, वैसे कई सारे फल ऐसे होते हैं जिसकी सब्जी बनाई जाती है। आपको सोचना है कि वो कौन से फल है जिसकी सब्जी बनाई जाती है। ओके दोस्तों। प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए। दोस्तों, यहाँ आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है। यह किसका चित्र है? तो सब्जी मंडी यानी कि साग मार्केट, उसका चित्र है। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है कि लोग क्या लेने आए हैं, सब्जी लेने आए हैं। तो मित्रों, यहाँ आपको ध्यान से देखना है और क्या-क्या आपको दिखाई दे रहा है और लोग क्या कर रहे हैं उसका वर्णन आपको स्वयं करना होगा। ओके दोस्तों, आप लोगों ने चित्र का वर्णन करना सीख लिया है। आप लोगों ने ऐसे कई इकाई का अभ्यास किया है जिससे आपको अभी आ गया है कि किस प्रकार चित्र का वर्णन किया जाता है। तो ये भी आप स्वयं ही करेंगे। प्रश्न छः, चित्रों के आधार पर कहानी कथन कीजिए। दोस्तों, यहाँ आपको चार चित्र दिखाई दे रहे हैं और चित्र में आप देख सकते हो कि आपको हाथी दिखाई दे रहा है और एक पेड़ भी दिखाई दे रहा है। पेड़ है बरगद का पेड़, बरगद यानी कि વડનું ઝાડ। दोस्तों, आपके सामने एक के बाद एक चित्र आएगा और अब हम कहानी सुनने की शुरुआत करते हैं। दोस्तों चलिए। एक जंगल था। उस जंगल में बरगद के पेड़ के पास एक हाथी रहता था। हाथी और बरगद के बीच पक्की दोस्ती थी। एक दिन बात बात में हाथी बरगद पर क्रोधित हो गया और बरगद की डालियाँ तोड़ने लगा। वह बरगद को जड़ से उखाड़ने की कोशिश करने लगा। बरगद का पेड़ उसे समझाने लगा, हाथी भैया, मुझे क्यों उखाड़ रहे हो? मैं सबके लिए बहुत उपयोगी हूँ। गर्मी के मौसम में जब सूरज अगन गोला बनाकर गर्मी बरसाता है, तब सभी पशु पक्षियों को मैं छाँव देता हूँ। अतः मुझे रहने दीजिए, मैं आपकी भी कभी सहायता करूँगा। कई दिन बीत गए। गर्मी के दिनों में कड़ी धूप के कारण हाथी व्याकुल हो गया। उतने में उसने आवाज़ सुनी, हाथी भैया अकुलाओ मत, इस ओर आ जाओ, मेरी छाया में बैठो, आराम करो, यहाँ तुमको गर्मी से राहत मिलेगी। हाथी बरगद के पेड़ के नीचे आकर खड़ा रहा। उसे सचमुच चैन मिला। उसने बरगद के पेड़ का उपकार माना। हाथी और बरगद दोनों खुश हो गए। तो विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों ने कहानी सुनी और कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कभी भी पेड़ पौधे को काटना नहीं चाहिए, क्योंकि पेड़ पौधे हमेशा से हमें उपयोगी ही रहे हैं। इसीलिए दोस्तों, हमें पेड़ उगाने चाहिए और उसका जतन करना चाहिए, उसे काटना चाहिए नहीं। और इस कहानी का शीर्षक क्या होगा दोस्तों, सोचिए। क्या नाम हो सकता है इस कहानी का? तो हाथी और बरगद की दोस्ती और हाथी और बरगद, ये दो नाम आप लोग इस कहानी को दे सकते हो। ओके दोस्तों, कहानी सुनने में बड़ा ही आनंद आया होगा आपको। अब हम प्रश्न नंबर सात की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न सात, दिए गए चित्रों के बीच के भेद यानी कि तफावत बताते हुए वर्णन कीजिए। दोस्तों, यहाँ आपको दो चित्र दिखाई दे रहा होगा। दोनों चित्र में कोई ना कोई क्रियाएं हो रही है, आपको ध्यानपूर्वक देखना होगा और दोनों चित्रों में क्या भेद है यानी कि कौन सा तफावत है, आपको वो बताना होगा। जैसे कि चित्र नंबर एक में एक खेत है और चित्र नंबर दो में दो खेत है। दूसरा है भेद कि चित्र नंबर एक में एक किसान हल चला रहा है और दूसरे चित्र में दो किसान सब्जी तोड़ रहे हैं। तो इसके अनुसार आपको ये सारे भेद स्वयं ढूंढने होंगे। ओके दोस्तों, आप लोग ध्यानपूर्वक इस चित्र को निहारेंगे, इसका निरीक्षण करेंगे और स्वयं उत्तर ढूंढने की कोशिश करेंगे दोस्तों।
फ्रेंड्स, हम लोगों ने इस वीडियो में अभ्यास के प्रश्नों को हल किया और आप सभी को ये सारे प्रश्नों में समझ आ गई होगी। अब हम नए वीडियो में स्वाध्याय के प्रश्नों के साथ आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए बाय।